दुनिया में बहुत बड़े बड़े इवेंट्स हो रहे हैं। G20 का समिट अभी ख़त्म हुआ और इसके साथ साथ हमने देखा कि G20 का summit was followed by COP twenty six, यानी जो दुनिया में बहुत बड़ा इस वक्त चैलेंज है वो है क्लाइमेट चेंज का। उसको एड्रेस करने के लिए दुनिया भर के लीडर्स इकट्ठे हुए, जिसमें भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी नुमाया थे। चूँकि इस वक्त दुनिया में यूएस और चाइना के बाद भारत की जो इंडस्ट्री है उसकी तरफ से जो कार्बन एमिशन है उसका भी दुनिया को ख्याल है, और इसके साथ साथ दुनिया में इस बात का भी ख्याल है कि भारत में एनवायरनमेंट की बहुत परवाह की जाती है। ये सब बातें हम डिस्कस करेंगे आज के न्यूज़ तजज़िए में, और इसके साथ साथ बल्कि इन बातों से पहले मैं डिस्कस करूंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें, चूंकि पाकिस्तान में भारत के मुसलमानों का कार्ड बहुत खेला जाता है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन बहुत खेलते हैं, और फिर इसके साथ साथ जो बयानबाजी पाकिस्तान से इस्लाम के नाम पर होती है वो कभी-कभी तमाशा बन जाती है। यही हुआ जब पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर Sheikh Rashid ने कहा कि पाकिस्तान भारत से जो क्रिकेट मैच जीता था वो इस्लाम की फतह थी। जवाब में भारत के एक इम्पॉर्टेंट मुस्लिम सियासतदान Asaduddin Owaisi ने कहा कि पाकिस्तान के ये मिनिस्टर पागल हैं। देखिए और सुनिए Asaduddin Owaisi का जवाब पाकिस्तान के Sheikh Rashid को।
और पाकिस्तान की टीम को, पाकिस्तान की कौम को मुबारक हो। आज हमारा फाइनल था, हमारा फाइनल आज ही था और दुनिया के मुसलमान समेत हिंदुस्तान के मुसलमानों के उनके जज्बात पाकिस्तानी टीम के साथ थे। सारी आलम इस्लाम को फतेह मुबारक हो।
तो हमारे पड़ोसी मुल्क का एक मिनिस्टर है, पागल है बेचारा, पागल है। उसने कह दिया कि पाकिस्तान जीता तो इस्लाम की कामयाबी हो गई। अरे अहमक, दीन इस्लाम को क्रिकेट मैच से क्या करना है? दीन को क्रिकेट मैच से क्या करना है? मगर ये पड़ोसी के लोग समझ में नहीं आता। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बुजुर्ग नहीं गए वहां पर, वरना इन पागलों को हमको देखना पड़ता। जो लोग गए उनको बर्दाश्त है।
पड़ोस के जो मिनिस्टर ने बयान दिया, अरे ये तुमको शर्म नहीं है कि तुम तुम्हारे मुल्क को चीन के पास गिरवी करती हो और तुम इस्लाम की बात करते हो। वो चीन जो जिनजियांग में मुसलमानों को 20 लाख मुसलमानों को कैद में बंद कर दिया, जिनको जबरन सुअर खिलाया जा रहा है चीन में, आज वो मिनिस्टर इस्लाम की कामयाबी की बात करता है। अरे मिनिस्टर, पाकिस्तान में तुम एक मलेरिया की दवा नहीं बना सकते, तुम एक मोटरसाइकिल का टायर तैयार नहीं कर सकते। भारत बहुत आगे है, भारत से पंगा मत लो। ये हमारे घर का मामला हम घर में तय कर लेंगे, हमको पाकिस्तान से कभी मतलब था ना कभी रहेगा।
ओवैसी साहब का ये कहना कि भारत से पंगा ना लो, मैं समझता था कि हम पाकिस्तानी पंजाबी ही पंगा का शब्द यूज़ करते हैं। बहरहाल Asaduddin Owaisi ने जिस तरह कड़ा जवाब दिया Sheikh Rashid को और जिस तरह पाकिस्तान के सियासतदान और इस्टेब्लिशमेंट भारत के मुसलमानों का कार्ड खेलते हैं, उस सिलसिला में Asaduddin Owaisi साहब ने जो कुछ कहा, मैं ये समझता हूँ कि एक तारीखी रिमार्क्स हैं। सिर्फ उन्होंने इतना ही नहीं कहा कि Sheikh Rashid तुम पागल हो, उन्होंने यहाँ तक कहा कि भारत के मुसलमान जो पाकिस्तान गए पार्टीशन के बाद, उन्होंने देख लिया कि वहाँ पर पागलों का आलम क्या है। ये एक बहुत ही स्ट्रांग शब्द थे जो Asaduddin Owaisi ने बरते। अगर ये शब्द भारत के किसी और मिनिस्टर ने, बीजेपी की किसी पॉलिटिशियन ने ये बरते होते तो शायद इस्लामोफोबिया का एक बहुत ही गुलगबाड़ा होता। लेकिन चूंकि ये बातें Asaduddin Owaisi ने कही, इसलिए ये तारीखी नौइयत की हैं और पाकिस्तान के सियासतदानों के लिए, पाकिस्तान की राजनीति करने वालों के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है कि आगे वो किस तरह भारत के मुसलमानों के कार्ड को बरतेंगे। लेकिन शायद वो मुसलमानों के कार्ड को अपनी मर्जी के मुताबिक पाकिस्तान में बरतते रहें, मगर Asaduddin Owaisi ने तारीखी बातें कह दी। सिर्फ यहाँ तक नहीं, Asaduddin Owaisi ने एक और मुकाम पर भारत के एक बहुत ही मारूफ पॉलिटिशियन अखिलेश यादव जी के एक कंपैरिजन पर, जिसमें उन्होंने जिन्ना को सरदार पटेल के साथ कंपेयर किया था एक तकरीर में, उस पर भी उन्होंने कहा कि भारत के मुसलमानों का जिन्ना से कोई लेना देना नहीं। सुनते हैं Asaduddin Owaisi का एक और क्लिप एक दूसरी तकरीर से।
दुनिया में हमारे देश की सबसे बड़ी पहचान यही है कि हम अलग अलग जाति के, अलग अलग धर्म के लोग एक साथ एक धरती पर रहने का काम करते हैं।
देखिए, अखिलेश यादव को ये समझना चाहिए कि भारत के मुसलमानों का का कोई ताल्लुक़ मोहम्मद अली जिन्ना से नहीं है। जो भारत में आज मुसलमान रह रहे हैं और जो हमारे बाप दादा थे, उन्होंने 1947 में ही फ़ैसला ले लिया था कि हम पाकिस्तान को नहीं जाएंगे। हमने पाकिस्तान के टू नेशन थ्योरी को रिजेक्ट किया। तो भारत के जो मुसलमान हैं, उन्होंने भारत को अपना वतन माना और टू नेशन थ्योरी को रिजेक्ट किया। टू ने और जिन्ना से हमारा कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। तो अखिलेश यादव को ये समझना चाहिए कि अगर वो इस तरह की बात करके समझ रहे हैं कि आ, कोई तबक़ा या कोई हिस्सा या कोई वोटर इससे खुश होगा, वो तो गलती कर रहे हैं। उनको अपने एडवाइज़र्स को चेंज करना चाहिए या ख़ुद को उनको पढ़ना भी चाहिए। ये बात बिल्कुल सही है कि पाकिस्तान के क्रिएशन में मोहम्मद अली जिन्ना का सबसे बड़ा रोल बड़ा रोल रहा है। अब उसके पीछे क्या क्या है, तारीख़ में जाएंगे तो बहुत लंबी तारीख़ जाएगी, मगर ये इस्तेमाल करना और ये कहना है, ये तो अखिलेश यादव को मैं समझता हूँ कि उनको दोबारा कोई हिस्टोरियन के पास बैठकर हिस्ट्री पढ़ने की उनको ज़रूरत है।
Asaduddin Owaisi ने अपने दोनों मैसेजेस में एक बहुत ही खुला पैगाम दिया, न सिर्फ पाकिस्तान के सियासतदानों को बल्कि भारत के सियासतदानों को भी, कि वो मुसलमानों के कार्ड को टू नेशन थ्योरी के साथ ना जोड़ें। ये एक ऐसी बहस है व्यूअर्स, मैं आने वाले दिनों में इसको एक्सपेंड करके करना चाहूँगा, क्योंकि इस वक्त भारत के समाज में, भारत की राजनीति में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मुस्लिम और हिंदू का उसी तरह का है जिस तरह का वो 75 सालों से चला आ रहा है। बल्कि अब खुद Asaduddin Owaisi भी कहीं-कहीं इस कार्ड को यूज करते हैं, जो कि पॉलिटिक्स में हम समझते हैं कि पॉलिटिशियंस यूज करते ही हैं ऐसे कार्ड, मगर ये एक इंटेलेक्चुअल डिबेट है, ये एक बहुत ही बड़ी पॉलिटिकल डिबेट है जिस पर खुल के बात होनी चाहिए, क्योंकि भारत में इस मौजू पर जब भी बात होती है तो एक तनाव पैदा होता है। तो मेरा ये ख्याल है कि Asaduddin Owaisi साहब जो चीज़ों को, मामलात को बहुत गहराई से जानते हैं, मगर सियासत में उनकी भी मजबूरियां हैं, उनकी भी कंपल्शंस हैं। हमारी कोशिश होगी TAG TV की तरफ से कि कभी Asaduddin Owaisi हों या भारत के और ख़ास तौर पर जो मुस्लिम राजनीति वाले पॉलिटिशियंस हों, उनके हम इंटरव्यू कर सकें, उनसे बातचीत कर सकें। बहरहाल आज के News Analysis में हम जो बातचीत कर रहे हैं और जिससे बातचीत का हमने आगाज़ किया, वो भारत में मुसलमानों के पॉलिटिकल कार्ड्स को पाकिस्तान और भारत दोनों में यूज़ करने के हवाले से था। उधर पाकिस्तान में सूरत हाल ये है, यानी जिन्ना साहब के पाकिस्तान की सूरत हाल ये है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बहुत ही बड़े बड़े धरने जा रहे हैं और ये ख्याल किया जा रहा था कि ये वाला जो धरना था ये एक बहुत ही एग्रेसिव होगा। तमाम सड़कें ब्लॉक कर दी गई इस्लामाबाद की तरफ, लाहौर से जाने वाली तमाम सड़कें ब्लॉक कर दी गई, सड़कों को तोड़ दिया गया, पुलों को तोड़ दिया गया। इतना बड़ा काफिला था कि कहीं इस्लामाबाद ना पहुंचे। और इस पे TAG TV पे कई डिबेट्स भी हुई और हमने हर डिबेट में कहा कि इस धरने के पीछे भी इस धरने को आगे लेकर चलाने वाले लोग हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट है। और वही बात निकली सैटरडे को जो मीटिंग हुई तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लीडरों की जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ, और उस सिलसिला में फिर उनका एक वीडियो क्लिप भी उनके लीडर्स का सामने आ गया जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकात हुई है, सारे मामला तय हो गए हैं और एक हजार फीसद हमको इंश्योरेंस मिली है। देखिए ये वीडियो क्लिप।
बशीर भाई ये बताएं कि आर्मी चीफ का कितना बड़ा किरदार है, आपकी उनसे मुलाकात भी हुई है मैटर जो है सॉर्ट आउट करने के हवाले से।
वो एक हजार परसेंट इस काम में थे कि मुल्क में अमन हो जाए बस।
अच्छा, तो क्या कहते हैं चीफ साहब, क्या राय रखते हैं कि क्या ताकत का इस्तेमाल या मुज़ाकरात की जो उन्होंने बात की थी?
बहुत अच्छी रहा। नहीं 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 नहीं, ताकत का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ मुज़ाकरात पर है और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बरकतों से सारा काम हो गया।
और आप, और आप समझते हैं कि इस तमाम जो सेटलमेंट हुई है उसमें आर्मी चीफ का एक बड़ा किरदार है?
हजार फीसद किधर, हजार फीसद सर, हजार फीसद। और ये देखें, ये माशाअल्लाह मुआहिदा तय हो चुका है मेरे हाथ में, आप बेफिक्र हैं।
तो आपने मौलाना बशीर की लैंग्वेज सुनी, ना सिर्फ लैंग्वेज बल्कि बॉडी लैंग्वेज भी गौर की कि जैसे शांत हो गए हों, पुरसकून हो गए हों कि जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हो गई और एक हजार परसेंट, यानी सौ परसेंट भी नहीं, सौ परसेंट का भी दस गुना, एक हजार परसेंट उनको इंश्योरेंस मिल गई है कि कोई फिक्र नहीं, कोई चिंता नहीं, सब कुछ ठीक है। और फिर आखिर में आपने उनके साथ फोटो शूट देखा कमर जावेद बाजवा साहब के साथ, किस तरह लीडरशिप टीएलपी की खड़ी है। यह है सूरत हाल पाकिस्तान की। इसीलिए Asaduddin Owaisi ने कहा कि जो पाकिस्तान का इस्लाम है या जो जिन्ना साहब का पाकिस्तान है, उससे भारत के मुसलमानों का कोई लेना देना नहीं। जैसा मैंने अभी पीछे कहा, ये वो मौज़ूआत हैं जिस पर मेरा ख्याल है अब खुलकर बात होनी चाहिए और बहुत ही मुहज़्ज़ब तरीके से हम बातचीत करेंगे। आने वाले दिनों में इस पे डिस्कशंस होंगी। भारत से भी हम मुस्लिम लीडरशिप को लेंगे और पाकिस्तान से भी मुस्लिम लीडरशिप को लेंगे, चूँकि ये बातचीत अब होना बहुत ज़रूरी है और इस पर पोलिटिसाइजेशन करने के बजाय इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स होना चाहिए। आज के न्यूज़ एनालिसिस में शुरू में मैंने कहा था कि आज हम बातचीत करेंगे ख़ास तौर पर G20 और जो वहाँ पे COP26 का जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इजलास हुआ उस हवाले से। अब G20 और जो वहाँ पे क्लाइमेट चेंज के सिलसिला में वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस ग्लासगो में हुई, इसमें बहुत अहम फैसले हुए, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ों को एक साथ देखा गया। पेंडेमिक की जो सूरत हाल है उसको भी देखा गया और इसके साथ साथ इस बात को भी देखा गया कि आफ्टर ऑल सप्लाई चेन जो है वो क्यों मुतासर हो रही है, चूँकि डिपेंड कर रहे थे, नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि हम एक जगह पे अब डिपेंड नहीं कर सकते, लेकिन पूरी दुनिया को इस इशारे का पता है, वो इशारा चाइना की तरफ जाता है। प्रेसिडेंट बाइडन ने भी ये बात की। फिर यहाँ पर जो क्लाइमेट चेंज का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्ल्ड समिट हुआ जिसमें यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल ने बड़ी ही दर्दनाक और इम्पोर्टेंट बात की। उन्होंने कहा कि हमें ये जो 1.5 सेंटीग्रेड डिग्री का टेम्परेचर बढ़ता नज़र आ रहा है आने वाली दहाइयों में, हमें इसको रोकना है। अगर हम ना रोक सके तो ये हम इंसानियत को रोक लेगा। बड़ी इंपॉर्टेंट बात की उन्होंने। इस मौका पर जैसा कि मैं कह रहा हूं कि G20 के समिट में जो इंपॉर्टेंट बात की सप्लाई चेन की प्रेसिडेंट बाइडन ने, मैं चाहूंगा कि प्रेसिडेंट बाइडन का इस सिलसिला में ये क्लिप देखिए।
We're gonna bring our shared attention to the vital issue that is impacting on all of our countries, supply chain disruptions. Supply chains are something that most of our citizens never think twice about until something goes wrong. And during this pandemic, we've seen delays and backlogs of goods from automobiles to electronics, from shoes to furniture. Ending the pandemic is the ultimate key to unlocking the disruptions we're all contending with. But we have to take action now, together with our partners in the private sector, to reduce the backlogs that we're facing. And then we have to prevent this from happening again in the future. Now that we have seen how vulnerable these lines of global commerce can be, we cannot go back to business as usual.
G20 और COP26 दोनों समिट्स में इस मसला पर बात हुई कि क्लाइमेट चेंज के मामले को हैंडल करना दुनिया के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर अब इस स्टेज पर हैंडल ना किया गया तो दुनिया को बहुत खतरात है। इस सिलसिला में TAG TV और हमारा इंक टीवी बहुत सारी डिस्कशंस आने वाले दिनों में ला रहा है और ये वाकई ही बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस दुनिया में हम जी रहे हैं इस दुनिया को हम अपने हाथों से ख़राब नहीं कर सकते। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने COP26 से खिताब करते हुए कहा कि हमें अपने लाइफस्टाइल को अब बदलना होगा। और उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया ने इस बात का इदराक कर लिया है कि लाइफस्टाइल को बदले बगैर हम अपने इस प्लानट को शांत, पुरसकून नहीं रख सकते। आइए देखते और सुनते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का एक वीडियो क्लिप।
एडप्टेशन को हमें अपनी विकास नीतियां और परियोजनाओं का मुख्य अंग बनाना होगा। भारत में नल से जल, tap water for all, Swachh Bharat, clean India mission और Ujjwala clean cooking fuel for all जैसी परियोजनाओं से हमारे जरूरतमंद नागरिकों को एडप्टेशन बेनिफिट्स तो मिले ही हैं, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ में भी सुधार है। दूसरा, कई ट्रेडिशनल कम्युनिटीज में प्रकृति के साथ सामंजस्य में रहने का ज्ञान है। हमारी एडप्टेशन नीतियों में इन पारंपरिक प्रैक्टिसेस को उचित महत्व मिलना चाहिए। ज्ञान का ये प्रवाह नई पीढ़ी तक भी जाए, इसके लिए स्कूल के सिलेबस में भी इसे जोड़ा जाना चाहिए। लोकल कंडीशन के अनुरूप लाइफस्टाइल्स का संरक्षण भी एडप्टेशन का एक महत्वपूर्ण स्तंभ हो सकता है। तीसरा, एडप्टेशन के तरीके चाहे लोकल हो, किंतु पिछड़े देशों को इनके लिए ग्लोबल सपोर्ट मिलना चाहिए। लोकल एडप्टेशन के लिए ग्लोबल सपोर्ट की सोच के साथ ही भारत ने coalition for disaster resistant infrastructure CDRI की पहल की थी। मैं सभी देशों को इस इनिशिएटिव के साथ जुड़ने का अनुरोध करता हूं।
प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और वाकई दुनिया इस वक्त एक पेज पे है और होना भी चाहिए। जो इस पेज पे नहीं होगा, कुछ कंट्रीज़ हैं जो इस एक पेज पर शिरकत नहीं कर रहे, जैसे रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने शिरकत नहीं की। रशिया भी एक बहुत बड़ा कार्बन एमिशन करने वाला एक कंट्री है। तो इस वक्त दुनिया को एक पेज पे आना होगा और ये ऐसे इश्यूज हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इन पर जैसा कि मैंने कहा हमारे यहाँ एनालिसिस भी होंगे, डिस्कशंस भी होंगी और डिबेट्स भी होंगी। आखिर में एक लाइट टोन में मैं बात करता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जैसा कि रोम में भी थे, इटली में, और उसके बाद ग्लासगो में है, और उन्होंने बहुत अहम बातें G20 में भी की और COP26 में भी की, और ये दोनों समिट आगे पीछे हुए हैं और इन दोनों समिट में बहुत सारी बातें कॉमन हुई हैं, ख़ास तौर पर क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो दुनिया को चैलेंजेस इस वक्त दरपेश हैं उनके हवाले से। मगर लाइट टोन की जो बात है वो आखिर में मैं शेयर करना चाहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर सिख कम्युनिटी से इटली में मिले और सिख कम्युनिटी के एक लीडर ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के बारे में जिस तरह अपने ख्यालात का इजहार अपने दिल से किया और बेसाख्तगी के साथ पंजाबी में बातचीत करते हुए किया, मैं चाहूँगा कि वो आप ज़रूर देखें और सुनें।
ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਸੀ ਸਾਡੀ, ਇੰਡੀਅਨ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਮਿਲੇ ਔਰ ਐਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਗਏ ਸਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਸੀ। ਜੋ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਦੇਖਿਆ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵਾਂਗੂ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੀਆਂ ਦਾ ਇਟਲੀ ਦੀ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਾਰੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਚੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਭਰੋਸਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸੋ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਝ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਔਰ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿਣ। ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ।
बड़ी अहम बात हमारे इस पंजाबी भाई ने कही। उन्होंने कहा कि पता नहीं क्यों प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के बारे में हमारी कम्युनिटी में एक जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की जा रही है। वो कहते हैं जब हम उनसे मिले तो जिस प्यार और मोहब्बत से वो मिले, और वाकई ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो रवैया है भारत की तमाम कम्युनिटीज़ के हवाले से वो बहुत ही दोस्ताना होता है। लेकिन बदकिस्मती से सियासत का जो एक चलन है कि किसी सूरत भी किसी की अच्छी बात को नहीं मानना, ख़ास तौर पर अपोजिशन की तरफ से, और जो वेस्टेड इंटरेस्ट रखने वाले गिरोह हैं और जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और भारत की सरकार या भारत के ख़िलाफ़ एजेंडा रखते हैं, वो कोई ना कोई प्रोपेगेंडा स्पिन करते रहते हैं। लेकिन ये बात वाकई हकीकत है, एक जर्नलिस्ट होने के नाते मैं बहुत गौर से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तकरीरें सुनता हूँ, उनका इंटरेक्शन देखता हूँ जो डिफरेंट कम्युनिटीज़ के साथ होता है, वो बहुत ही वार्मिंग होता है उनकी तरफ से इंटरेक्शन, और कम्युनिटीज़ भी बहुत वार्मफुली उनसे मिलती हैं। और ख़ास तौर पर जब हम पंजाबी सिख कम्युनिटी की बात करते हैं तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तो इस कदर रेवरेंस रखते हैं, इस कदर मोहब्बत और अकीदत का जज्बा रखते हैं हमारे सिख बहन भाइयों और सिख गुरुओं के हवाले से। तो वाकई ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग है ये वेस्टेड इंटरेस्ट के मुताबिक ही हो रही है। आने वाले दिनों में TAG TV पर हम इन्हीं सुलगते मसाइल पर बातचीत करते रहेंगे। आप हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इसी यूट्यूब के चैनल पर डोनेट के बटन को क्लिक करेंगे तो आप हमें डोनेट भी कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड के ज़रिए, PayPal के ज़रिए या फिर पेट्रियन के ज़रिए। आज का बिला तकल्लुफ़ न्यूज़ एनालिसिस मेरे साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.